चावल के आटी की जुवत होगी इस को इए कप नाती से चावल के आटा लिया हुआ हैं इसमें हम्हें छोड़ा मिला Amaagya और देसी घी पानी बादेंगे हम इसमें इलाइची का पाउडर फ्लेवर के लिए और थोड़ा सा देशी घी की हमें जुवत पड़ेगी इसके साथ ही दो लगाने के लिए हमें पानी भी चाहिए होगा सो आईए ट्रू करते हैं अपने मोदक बनाना सबसे पहले हम मोदक के लिए इसका डो लगा के तयार करेंगे इसके लिए हम एक पैन लेंगे हम एक कप नाप से पानी डालेंगे हमने एक कप आट लिया है और हम इसमें एक कभी पानी एड करेंगे पानी को बॉइल होने देते ह पानी में बॉइल आ गया है हम गैस सिंगे और इसमें हम ने जो अपना एक कपाटा लिया हुआ है चावल का इसको इसमें मिलाएंगे दिखिए हमारे आटे ने सारा पानी सोफ कर लिया है इसको अब हम दस से पंदा मिनट के लिए ऐसे ही धक के रख देंगे जब तक हम अपनी स्टफिंग की तैयारी करेंगे एक पैन ले लिया है हमने एक बड़ा चमच हम इसमें देशीगी के एड करेंगे इसके बाद हम भी गैस सिम कर देंगे और हमने अपकफ गोला लिया है कद्दू कस करा हुआ इसको इसमें एड करके हलका सा रोस्ट कर लेंगे गोला हमारा हलका सा रोस्ट हो चुका है इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुश्भू आ रही है एक मिनट हो गया है हम इसे बूलते हुए सिम गैस पे ही हमने जो गुर्ड लिया हुआ है हाफ कफ उसको एड़ करेंगे और इसके मेल्ट होने तक हम इसको पकाएंगे देखिए हमारा गुर्ड मेल्ट हो गया है और गोले में अच्छे से बाइंड हो चुका है अब हम इसमें हमने जो अपने ड्राइफूट्स लिये हुए है उनको एड़ करेंगे ड्राइफूट्स आप अपनी चॉइस के साब से कुछ भी एड़ यह इसमें से रिमूफ कर सकते हैं इसमें हलका सा इलाइची का पॉर्टर डालेंगे अच्छे से ड्राइफ हो चुकी है साइट साइट से देख सकते हैं गी जो हमने डाला था इसने वह भी छोड़ दिया है हम अपनी गैस बन करेंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे धंडा करने के लिए जब त काफी गरम होगा तो आईए इसमें हमने यह हाफ कप पानी लिया है इसको बहुत थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाएंगे एकदम सारा बिल्कुल भी नहीं मिलाना है यह देखिए यह हमारा आटा लगके तयार हो चुका है और इतना हमें आटा लगाने में मैंने आधा कप पानी लिया था और इसमें से बन 2 टेबिल स्पून ही पानी यूज किया है तो आईए अपने मोदक बनाना शू करते हैं आपके पास अगर मोदक बनाने का साचा हो तो आप उसके द्वारा भी बना सकते हैं नहीं तो इनको हाथों से भी बहुत असानी से बनाया जा सकता है आईए हम आपको दोनों तरीगे से बनाना दिखाते हैं हथेलियों फिर हलका सा घी मल लेंगे फिर एक पेडी लेंगे इसको हाथ से इस तरीके से थोड़ा हम चप्टा करेंगे फिर इसको किनारों से थोड़ा थोड़ा हम पतला करते जाएंगे जिससे इसमें एक कटोरी की शेप बन जाएगी इदेखे इस तरीके से ये बन जाएगी अब इसमें हम अपनी स्टफिंग भरेंगे उठाते हुए ऐसे इस शेप में लेके आएंगे देखे और जो उपर से हमारा एक्स्ट्रा होगा वो हम निकाल देंगे देखे हमारा ये एक मोदग बन के तयार है अब इसमें हम इस तरीके से डिजाइन बना सकते हैं जैसा हमारे को खाचे से बनाने में मिलता है ये देखे ये हमारा एक मोदग बन के तयार हो चुका है एक पेड़ी लेके इसको ऐसे रोल करेंगे और बंद करने के बाद इसके अंदर उपर से फिल करेंगे और इसको हम खाचे के अंदर डालने के बाद इसकी बीच में स्पेस बनाएंगे और इसको किनारों से खाचे के अंदर ही चुपकाइंगे ये देखे इस तरीके से ये हो जाएगा अब इसमें हम अपनी स्टपिंग डालेंगे और उपर से वापस से हम एक छोटा टुकड़ा लेके इसको हम प्रेस करेंगे और इसको हम दबा देंगे अच्छे से ये देखें ये हमारा खाचे वाला मोद तक भी बनके तयार है इसी तरीके से हम अपने सारे आटे के मोदक बना के तयार कर लेते हैं ये देखें हमारे सारे मोदक बनके तयार हो चुके हैं ये देखें ये हमारे हाथ से बनाया हुआ बिना साचे का मोदक है और ये हमारे साचे से बनाया हुए मोदक है दोनों में कुछ भी अंदर नहीं हैं, दोनों एकदम स्मूथ हैं, इसको अब हम स्टीम करने लिए रखते हैं, इसको एक कढ़ाई के उपर प्लेट रखके स्टीम करेंगे, आपके पास स्टीमर हो, आप उसमें भी स्टीम कर सकते हैं, हम इसमें पानी आड़ करेंगे, जिस प इसे लगब्बक 12-15 मिनट्ट के लिए स्टीम करना है वह स्टीम रखेंगेांगे मोदक को स्टीक होते उए 15 मिनट हो चुके हैं आईए इसको हम चेक करते हैं एक देखें यह हमारे अच्छे से स्टीम हो चुके हैं यह यह थायर है के तयार है इंगे उपर हलका हलका हमने आरे पास जो ड्राइफ फ्रूट है उसको स्प्रिंकल कर देंगे गार्निशिंग के लिए यह हमारे मोदक तयार है उमीद करती हूं दोस्तों आपको मेरे द्वारा बताई हुई मोदक की रेजिपी पसंद आएगी आप इसको अपने घ चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जिस और सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन के आइकन को भी प्रेस कीजिएगा मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के जार तब तक के लिए टेक किय गुडबाय थैंक यू